आजकल capital smart city के हवाले से किसी मेंबर की कॉल रिसीव होती है तो सबसे पहला सवाल किया जाता है capital smart city में किन रेट से Booking हो रही है। Number one. Number two, capital smart city में मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट के अंदर डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है। तो आज जो दो मेन टॉपिक्स हैं उसको इस वीडियो में एड्रेस करूंगा। Number one, capital smart city में किन रेट से Booking हो रही है। इस वक्त अगर आप capital smart city की वेबसाइट विजिट करते हैं तो capital smart city की वेबसाइट पे आपको एक रेट लिस्ट मिलती है, लेकिन उस रेट्स पे अभी तक स्मार्ट सोसाइटी की तरफ से Booking का आगाज़ नहीं किया गया। Capital smart city ने अभी रिसेंटली नए रेट्स रिवाइज ज़रूर किए हैं, लेकिन नए रेट्स पे जो Booking है वो interchange के बाद ही स्टार्ट होंगी। Interchange का सवाल ज़रा कॉमन सुनने को मिलता है कि interchange पे कंस्ट्रक्शन कब से स्टार्ट होगी, तो इसके हवाले से सोसाइटी ने अभी कोई क्लियर इंडिकेशन नहीं दी कि interchange पे कंस्ट्रक्शन कब से स्टार्ट करेंगे। और नए रेट की रिवीजन भी interchange की कंस्ट्रक्शन के बाद जब नया ब्लॉक लॉन्च किया जाएगा, नया डिस्ट्रिक्ट लॉन्च किया जाएगा ओवरसीज़ वेस्ट, इससे पहले overseas prime, overseas east, overseas central, Harmony Park, overseas east and Harmony Park overseas central, ये डिस्ट्रिक्ट्स लॉन्च किए गए और एग्जीक्यूटिव ब्लॉक लॉन्च किया गया है। एग्जीक्यूटिव ब्लॉक को डेवलपमेंट वाइज सबसे पीछे रखा गया है और बाकी जो ब्लॉक्स हैं उनकी डेवलपमेंट अपने लिहाज से बहुत ज़्यादा अच्छी पेस पे जारी है। Again back to the topic के capital smart city में इस वक्त किन रेट से Booking हो रही है। Capital smart city में इस वक्त जो रेट्स पे Booking हो रही है उसमें पाँच Marla का जो प्लॉट है 24,15,000 रुपए का, उसी में Booking हो रही है विद प्रॉफिट। मार्केट में आपको resale में मिल जाएंगे और फ्रेश में मिल जाएंगे प्लॉट, इस पे Booking हो रही है। सेकंड, सात Marla का जो प्लॉट है साढ़े इकतीस लाख रुपए का, 31,51,000 रुपए का resale में मिल जाएगा और फ्रेश में मिल जाएगा। थर्ड is 41,40,000 का, ये resale में मिल जाएगा और फ्रेश में मिल जाएगा। और इसके अलावा जो बारह Marla का प्लॉट है 45,77,000 का, वही आपको resale में और फ्रेश में मिलेगा। और Kanal का जो प्लॉट है 62,10,000 का, वही आपको resale और वही आपको फ्रेश मिलेगा। और दो Kanal का जो प्लॉट है 1,21,19,000 का, वो प्लॉट भी आपको सिर्फ resale में अवेलेबल है, या फ्रेश भी अवेलेबल, फ्रेश तो मुश्किल है किससे मिले, लेकिन resale में मिल जाएगा। अब इन प्लॉट्स पे, इनके अलावा जो बाकी रेट्स मार्केट में आपको डिमांड किए जाते हैं बतौर फ्रेश Booking विद ओन भी कुछ लोग चार्ज कर रहे हैं, ऐसे कोई रेट सोसाइटी की तरफ से अभी तक एप्लीकेबल नहीं हुए। जो मार्केट में कुछ एजेंट्स इस तरह Booking मार्केट से लोगों से उठा रहे हैं कि ये रेट्स आएंगे तो आप उसमें अकोमोडेट करेंगे, मेरी आपसे सजेशन ये है कि आप ऐसे किसी रेट्स पे पेमेंट मत करें, किसी ऐसे रेट पे एडवांस Booking मत करें, क्योंकि इससे पहले लाहौर स्मार्ट सिटी में भी हुआ ये था कि पहले एडवांस लोगों ने पेमेंट्स करके Booking करवा ली, बाद में उन रिस्पेक्टिव सेल्स एजेंट को बाद में कोटा सोसाइटी की तरफ से अलॉट नहीं हुआ और बाद में उनको अपने पैसे रिकवर करने के लिए काफ़ी तगोदो करनी पड़ी। तो इस इस मुश्किल से बचने के लिए मैं आपसे रिकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ जो करंट रेट मार्केट रेट्स हैं उन पे Booking करें, न्यू रेट्स पे प्रॉमिस वाली Booking बिल्कुल ना करें कि आपको कोटा मिलेगा और आप उसमें कोटा में आपको अकोमोडेट किया जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि सोसाइटी की तरफ से सिर्फ जो, जो कोटा के एलोकेशन का प्रोसेस है वो सोसाइटी की मैनेजमेंट को ही पता है सिर्फ कि किस एजेंट को कितना कोटा एलोकेट करना है, किस सेल्स पार्टनर को कितना कोटा एलोकेट करना है किस Booking में। सोसाइटी की तरफ से हर बंदे को ओपन Booking की इजाज़त नहीं होती, क्योंकि सोसाइटी के इतने ज़्यादा ऑथराइज सेल्स पार्टनर हैं, तो तमाम के तमाम सेल्स पार्टनर को Booking में अकोमोडेट नहीं किया जा सकता। जैसे रिसेंटली वन कैपिटल अपार्टमेंट्स की Booking हुई थी लॉन्च, तो वन कैपिटल अपार्टमेंट की Booking में आउट ऑफ 600 700 एजेंट्स मेरे ख्याल है मुश्किल से को 30-40 एजेंट्स होंगे जिनको सोसाइटी की तरफ से अकोमोडेट किया गया था कोटा की सेलिंग के लिए। तो इसलिए न्यू रेट जो सोसाइटी की वेबसाइट पे अवेलेबल हैं उन रेट्स पे अभी तक Booking स्टार्ट नहीं। पुराने रेट्स अगर आप प्रॉफिट जानना चाहते हैं तो पाँच Marla तकरीबन इस वक्त आपको साढ़े पाँच से छह लाख की ब्रैकेट का मिल जाता है प्लॉट फ्रेश। सात Marla भी तकरीबन इसी ब्रैकेट में आपको फ्रेश प्लॉट मिल जाता है। दस Marla और बारह Marla का जो प्लॉट है तकरीबन आठ से साढ़े आठ लाख की ब्रैकेट पे आपको फ्रेश Booking मिलती है और Kanal का प्लॉट सिक्सटीन से सेवनटीन लाख प्रॉफिट पे आपको फ्रेश Booking मिलती है। लास्ट जो रेट क्लोज हुए थे, जो जो फरवरी में लास्ट Booking आई थी, वही मार्केट में कुछ लोगों के पास फ्रेश अवेलेबल है और resale में भी यही अवेलेबल है। Resale और फ्रेश में क्या फर्क होता है कि resale में आपको जो टाइमलाइन मिलती है पे करने की इंस्टॉलमेंट, वो गुजरी हुई टाइमलाइन आपकी काउंट नहीं होती। लेट से प्लॉट का Payment Plan है सवा तीन साल का, Booking एक महीने बाद कंफर्मेशन, उसके बाद बारह क्वार्टरली installments, तो जो आपका resale में टाइम गुजर चुका होता है वो काउंट नहीं होता। लेट से कि किसी ने Booking करवाई 2020 में और 2022 में ट्रांसफर करवा रहा है, तो नया Payment Plan आपको तकरीबन डेढ़ साल का बन के मिलेगा। फ्रेश में आपको यही Payment Plan तकरीबन आपको सवा तीन साल का मिलता है। दोनों में सिर्फ फर्क सिर्फ टाइमलाइन का होता है, बाकी प्रॉफिट्स में बड़ा मिनिमल सा फर्क होता है जो इतना मार्जिनलाइज नहीं है। लेकिन एनी केस ये Booking जो है सिर्फ आपको चौबीस लाख पंद्रह हज़ार वाली जो Booking है मार्केट से सिर्फ वही अवेलेबल है। और बाकी जो इससे पुरानी Booking हैं, जैसे पाँच Marla की पुरानी Booking थी साढ़े उन्नीस लाख की और इक्कीस लाख वाली Booking, वो भी मार्केट से अवेलेबल है। एग्जीक्यूटिव ब्लॉक की सत्रह लाख, अठारह लाख, साढ़े उन्नीस लाख, इक्कीस लाख, ये वाली Booking आपको मार्केट में resale में अवेलेबल है। और बाकी ये जो अठारह लाख, उन्नीस लाख, इक्कीस लाख ये वाली जो Booking है, ये तमाम की तमाम Booking आपको सिर्फ और सिर्फ मुकम्मल कैश में मिलेंगी, क्योंकि इनके इंस्टॉलमेंट का टाइम खत्म हो चुका है। 2017 या 2018 की Booking थी है, इसके बाद इनका जब टाइम खत्म हो चुका है तो मुकम्मल कैश पे सोसाइटी आपको ट्रांसफर करवाने की इजाज़त देती है। इसके अलावा बाकी आप प्लॉट को ट्रांसफर करवाने की परमिशन आपको नहीं है। सिर्फ आप ट्वेंटी ट्वेंटी ऑनवर्ड जो फाइल हैं वो ट्वेंटी परसेंट प्लस थ्री installments पर ट्रांसफर करवा सकते हैं। Resale में सिर्फ आपको ट्वेंटी परसेंट या टेन परसेंट डाउन पेमेंट देनी होती है, और जो resale की फाइल है, सॉरी फ्रेश में आपको सिर्फ टेन और ट्वेंटी परसेंट डाउन पेमेंट देनी होती है, और resale की फाइल में ट्वेंटी प्लस थ्री इंस्टॉलमेंट के साथ आपका प्लॉट ट्रांसफर होता है। अब आते हैं जिस सबसे क्रिटि-, जो क्रिटिकल टॉपिक है वो ये है कि interchange की कंस्ट्रक्शन, उसके बाद जो नया ब्लॉक लॉन्च होना है, जो रेट रिवाइज होने हैं, क्या वो ओन पे स्टार्ट होंगे या सो फॉर एंड सो ऑन। अभी तक सोसाइटी की तरफ से interchange की कंस्ट्रक्शन का प्रॉपरली कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया कि यहाँ से भी हम इस डेट से, फलां डेट से हम कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे। साइड वाइज एक्टिविटीज साइट पे बहुत ज़्यादा हो रही हैं। साइड वाइज एक्टिविटीज़ में सबसे पहले रिसेंटली अभी national university of modern language Namal की ज़मीन उनको हैंड ओवर की गई है, उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गई है। बाकी ओवरसीज़ ईस्ट में पहले स्कूल बना हुआ है, स्मार्ट स्कूल, इसके अलावा एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में प्रॉपरली कॉलेज बनाया जा रहा है, और उसके अलावा ओवरसीज़ प्राइम में गर्ल्स कॉलेज बनाया जा रहा है। ये कंस्ट्रक्शन के साइड वाइज एक्टिविटीज़ चल रही हैं, जो मैंने आपको बताया कि एजुकेशनल प्रॉस्पेक्ट्स को लेते हुए ये ये कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटीज़ हो रही हैं। और बाकी जो एक ब्रिज है जो एग्जीक्यूटिव ब्लॉक और ओवरसीज प्राइम को कन्वर्ट आपस में कनेक्ट करता है, उस ब्रिज का इनॉग्रेशन कर दिया गया by Zahid Rafiq, the chairman of H R L group.
इसके अलावा साइट पे भी बाकी एक्टिविटीज़ के हवाले से इंशाल्लाह मैं आने वाले दिनों में आपको जो साइट की वीडियोस बनाऊंगा उसमें अपडेट कर दूंगा। तफसीली तौर पर सिर्फ ये रेट की रिवीजन के हवाले से जो लोग सवाल करते थे और बहुत सारे लोगों को मैसेज जानता हूँ जिन्होंने कुछ एजेंट्स को पेमेंट्स भी कर दी हैं एडवांस Booking के लिए जो नए रेट्स आने हैं। अब नए रेट्स लॉन्च होंगे जब, तो उसके बाद वो रेट्स लाजमी नहीं कि आपको लेवल पे मिलें, वो डेफिनेटली मार्केट की डिमांड पर डिपेंड करता है। जैसे लाहौर में प्रोडक्ट लॉन्च होती है तो प्रोडक्ट डे वन से प्रॉफिट पे जाती है। Capital Smart City में जो प्रोडक्ट लॉन्च होती है डे वन से प्रॉफिट पे होती है। तो इसी तरह जो न्यू बुकिंग्स लॉन्च होंगी उनकी लॉन्चिंग के बाद उनका डिसाइड होगा कि उन पर क्या प्रॉफिट है, क्या वो प्रॉफिट पे अवेलेबल हैं या लेवल पे अवेलेबल हैं या जो भी प्रोसीजर होगा। For the time being society की तरफ से डायरेक्ट कोई Booking जो है अवेलेबल नहीं है, ना सोसाइटी की वेबसाइट पर अवेलेबल है, ना किसी एजेंट के पास अवेलेबल है। तो बराए करम ऐसे एजेंट से राब्ता करने में थोड़ा मुहतात रहें जो आपको एडवांस Booking ऑफर कर रहे हैं न्यू रेट्स की, जो अभी तक सोसाइटी की तरफ से भी लॉन्च नहीं किए गए। So viewers, this was it from today. अगर आपको Capital Smart City या लाहौर स्मार्ट सिटी Booking के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आप स्क्रीन पे अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।